हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube चैनल हिंदी की बिंदी में तो दोस्तों आज हम UPHAC की जो सेलेबस है उसके अंतर के जितने भी उपन्यास है उनके पात्र परिशे के बारे में चर्चा करेंगे तो मैंने उपन्यासों का जो प्रकाशन वर्ष है और उनके जो वर्ण विशे हैं इन पर वीडियो बना दिया था लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आज हम इन ही उपन्यासों के जो पात्र परिचे हैं उनके उपर चर्चा करने वाले हैं तो गोदान प्रेमचंद का लिखा गया उपन्यास से इसका मोख्य पात्र जो है वो है होरी उपन्यास का नायक है क्रिशे कवर्ग का प्रतिनीदी पात्र है इसके रहावा धनिया होरी की पतनी है, उपन्यास की नाईका है, क्रिशक वर्ग की प्रतिनीधी पात्र है, एक निर्भीक और नीडर इस्त्री है, परिश्रमी महिला है गोबर होरी धनिया का पत्र है, जुनिया का पती है, विद्रोही चेतना का प्रतीक है सोना होरी की बड़ी पुत्री है, रूपा होरी की छोटी पुत्री है, पंडित दाता दीन होरी के गाउं का पंडित है, माता दीन के पिता है, धूरत एवं चालाग है मिस्टर खन्ना बैंक मैनेजर एवं शक्करमिल के मैनेजिंग डारेक्टर है मिस मालती इंगलेंड से डॉक्टरी पढ़कर आई युवती है गतिशील चरितर के युवती है जुनिया भोला की विद्वा बेटी है गोबर की प्रेमका और पतनी है इसके अलबा गोविंदी खन्ना साहब की पतनी है सरोज मालती की बहन है सीलिया जाती की चमारिन है माता दिन की प्रेमिका है जिंगूरी सिंग और गंडर सिंग गाउं के महाजन है अब बात करते हैं वयम रक्षा महा इसके जो की अचार चतुर सेंग शास्त्री का उपन्यास से इसके पात्र की तो रावन जो है इसका मुख्य पात्र है उपन्यास का नायक है इसके अलबा राम सीता हनुमान वसिस्ट विश्वामित्र कुबेर शिव पार्वती माली सुमाली मालवान कुमकरण मेगना सुर्पनखा मारिच आदी का वर्णन है तो अगर कहा जाए तो इसमें जो है रामायन के जितने भी पात्र है जैसे कि दश्रत हो गए केकई हो गई तो जितने भी रामायन के पात्र है सभी कवार्णा ने इसमें दिया गया है लेकिन जो मुख्य पात्र इसका आता है वो है रावन तो रावन से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं देव कुमुद, मुख्यपात्र है, नाइका है, विराटा की प्रमीनी है, दाँंगी अन्या और किसान नर्पति सिंग की पूत्री है, कुमुद का पिता है, कुंजर सिंग, नायक है, दलीपनगर का राज़कुमार है, वीर योधा है, देश्त्य है और एक सच्चा प्रेमी है को मुद से प्रेम करता है देवी सिंग बुंदेला किसान है सचरित्र धर्म परायन समवेदन शील अपने करतावी के प्रती सजग है और सहिर्दे राजा है इसके अलावा छोटी रानी नायक सिंग की दूसरी पत्नी है स्वारती है और रज के लिए इसके मन में लालच भाव है स्वैम पत्वे बैठना चाहती है अलि मर्दान काल्पी फौजदार है और खलनायक जो हम इसको कह सकते हैं कि जो इसका खलनायक है वो हम इसको ले सकते हैं नायक सिंग दलिप नगर का राजा है ऐोग्य है विलासी सनकी विवेकिन और चर्तरहीन राजा है राम दयाल नायक सिंग का मुहलगा नौकर है और प्रिये नौकर है स्वार्थी खुशामदी क्रूर और कायर और चरित्रहीन वेकर अब जो है पुनर्णवा उपन्यास के पात्रों की बात करते हैं तो इसमें पुरुष पात्र है गोपाल आर्यक जो की नायक है इसक अपात्र है और देवरात का शिष्य पुत्र समान शिष्य होता है चारुदत श्रीचंद गोप वनभूमी के चोधरी हैं गोप पुत्र होते है आर्यक और श्यामरु इस तरी पात्र जो है वह है मृणाल चंद्रा मांधी मन्जला वसंत सीना तो मृणाल जो है वो नाईका क तो यह इसके मुख्य पात्र है अब बात करते हैं नदी के द्विप जो है उसके पात्रों की तो भूवन विज्ञान का प्रोफिसर है नायक है रेखा एक पढ़िली की इस्तरी है पती द्वारा त्यगता होती है और समवेदन शील और मुख्य पात्र है गौरा भूवन की शा जाता है जब नहीं हासिल कर पाता तो उसे छोड़ देता है डॉक्टर रमेश चंद्र रेखा का नया पती है और एक सुल्चा हुआ वैक्ती है भूले विसरे चित्र जो की भगवती चरण वर्मा का है भीखु कहार जाती का है कचहरी में शिवपाल के साथ काम करता है शिव की वीखु की पत्नी है शिवपाल के घर में काम करती है शिवपाल के साथ उसके अव्यद संब्ध है शिवपाल का चहरी में काम करता है विदुर है मुख्य पात्र है ज्वाला प्रसाथ शिवपाल का बेटा है रादेलाल शिवपाल का भाई है जमुना ज्वाला प्रसाथ क की पतनी है मलका एक इस्तरी पात्र है संतो इस्तरी पात्र है गंगा प्रसाद जौला प्रसाद का बेटा है और गंगा प्रसाद का ही इन दोनों के साथ संबंद होता है प्रेम होता है लाला प्रभु दयाल महाजन है एक चालक प्रवृति का है जैदाई प्रभु दयाल की पत यहां पर गलती से बतने हो जाते हैं ठाकुर बर्जोर सिंग और ठाकुर गजराज सिंग अब इस अपन्यास में भूले बीच सरे चिंस िमिले चार पीडियों की कथानक तो वह चार पीडि जो है वह यह शिवपाल जौला प्रसाद गंगा प्रसात और नवल तो इन 4 पीडियों की जो हैी हैं दियान में रखने किर्थी नरेश कर्ण देव गाहडवाल नरेश चंद्रदेव देव नदी किर्थी वर्मा मुख्य पात्र है और नायक है गोविंद शंकर विद्याधियर चंदेल समराथ है विजेपाल विद्याधर का बेटा है किर्थी वर्मा का पिता है देव वर्मा किर्थी वर्मा का पर वसंति बिश्मसानी का उपन्यास इसके प्रमुक पात्र वो है बसंति 14 वर्षी लड़की है मुख्य पात्र नाईका है त्यागमी और विनैशील है दीनू बसंति जिससे प्रेम करती है रुक्मी दीनू की पत्नी है पपु बसंति का बच्चा होता है बूरा लंगड़ा बुलाकी राम बसंती का बाप जिसको बसंती को बेच देता है और यह दर्ची है जिसको बसंती का बाप उसको बेच देता है बसंती की दो बहन है बसंती का जीजा है बसंती का पिता है और एक श्यामा बीवी है तो यह जो है उपन्यास के प्रमुख़ पात्र है अब मैला आंचल इसके जो प्रमुख़ पात्र है वो है डॉक्टर प्रशान्त मुख़ पात्र है कमली नाईका है विश्वनात्प्रसाथ तहसील दार है बाले देव कॉंग्रेस की कार्य करता है चुनि लाल स्वराज के प्रदी समर्पित है लक्षमी, सेवदास, मटके पुजारी है, रमादास, रामप्रिया, काली चरण, मंगला और बावंदास तो ये जो थे उनके मेला अचल के मुख्य पात्र है जूटा सच, इसके जो मुख्य पात्र है वो है संपन परिवार के स्त्री है और जैदेव की पत्नी है इसके अलावा जो अन्य पात्र है वो है पंडित गिर्धारिला, नयर, डॉक्टर प्राणना, सूध, शीला, उर्मिना और सोमना तो ये है वो जूटा सच के प्रमुक पात्र उसके अलावा मानस का हंस इसके जो प्रमुक पात्र है वो है बाबा तुलसीदास, उपन्यास के केंद्र बिंदु है रतनावली तुलसीदास के पत्नी है पंडित दीन बंदु, रतनावली के पिता है श्यामो, श्यामो की बुवा, मैना कहारिन संत बेनी माधव, रामुदिवेदी, पंडित गणपति पात्याई बकरीदी चाचा, रजिया बाबवा, मनकु, मित्र गंगा राम तो ये मानस के हंस के प्रमुक पात्र है अब राग दरबारी इस उपन्यास के जो मुख्य पात्र है रंग नाथ, उपन्यास का मुख्य पात्र है, इतिहास से स्ताकोत्तर के बाद प्यच्डी कर रहा है वैदी जी, उपन्यास के नायक है, और केंद्रे पात्र है, वैवायार कुशल, दोहरा चरितर वाले और रिश्वत खोर है प्रिंसिपल, छंगामल विद्याले के प्रिंसिपल है, चाटुकार चुगली करने वाला व्यक्ति है बदरी पहलवान, वैदी जी का बड़ा बेटा, पिता के नक्षे कदम पर चलने वाला व्यक्ति रुपन वैदी जी का छोटा बेटा क्रांतिकारी युवा वर्ग का प्रतिनी थी खर्णा इंटर्मीडियर्ट कॉलेज का लेक्चरर है इमानदार विद्रोही समझोता करने वाला वैक्ती है इसके अलावा आपका बंटी इसके जो प्रमुक पात्र है वो है बंटी का पिता है वकील चाचा शकुन और अजय का वकील है फूफी शकुन की सेविका है और अजय से नफरत करती है डॉक्टर जोशी शकुन जिससे दूसरा विवाह करती है और अभी और जो डॉक्टर जोशी के बच्चे है अत्रिक्त पात्र मीरा और माली है मीरा जिसे अजय जो है दूसरा विवाह करते हैं तो दोस्तों ये था जो यूपी एचेसी सिरेवस के अंतर अगर जितने भी उपन न्यास थे उनके पात्र परचे तो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लगिएगा चैनल पे नए है तो चैनल को जरूर सबस्क ापिवचल